मस्टेंग है चलो मस्टेंग जीटी है बाई कहां पहुंच गें हम अभी मैं हुर जी हली पैड में और यहां पर वही अपना निभा निभी यहां पर कुछ कर रहे हैं करने दो इनको प्रभी नहीं कहां यार कल एक हो जाया मैं तजूरी को असलाम लेकों गाइज और वलकुम बैक तो दे चैनल कैसे हैं आप सब अमीद है आप सब लोगोड़ कि अब जोगे अब धी गाइज मैं हूं अपने ननी हाल में पर अब आप आप मैं और यहां पर देखो सीन कहा है पहले अब ए देख लीजेजी क्या विई है यहां पर तो अभी मेरा प्लैन ये है मैं कल रात को गर पहुंचा कल रात एक बज़े में गर पहुंचा और मेरे गर में किसी ने भी मेरी गाडी नहीं देखी अभी तक मेरा बार चॉसन उ तो यह जी गाड़ी देख लीजिए यह कुछ बैक साइड का व्यू अभी मैंने दुलाई जैस्ट एक गंटा पहले लेकिन फिर भी देखो दूल चड़ गई है क्योंकि काले रंग पर बहुत चड़ते दो यह कुछ ऐसा व्यू गाड़ी का अमान कैसे लगी गाड़ी जरह देखो अच्छी है यह गर में इदर आ जो भी जाएंगे हम गूमने अभी मैंने नंबर प्ले नहीं लगाए इसके तो यह है कुछ व्यू गा माशाला लिखा इस पर तो बस ऐसा कुछ भी है मेरी हा मेरी यह समझो तो पहले मेरा बाई आने वाला मारकेक तो वहां उसको मैंने कॉल की बोल रहा था कि 10-20 मिनट में पहुंच जाऊंगा तो उसको दिखाते हैं गाड़ी उसका रेक्शन देखते हैं और उसके बाद चलत चलते हैं बाई आ रहा है अभी वहां से देख लो चल रहा है लेकिन अभी से पता नहीं है कि गाड़ी यह खड़ी है और मैं गाड़ी से थोड़ा सदूर रहो देखो गाड़ी कहां पर उदर वास इसको बोलोगा मैं जूट मूड़का कि मैंने बाइक लाई मेरी हालत खराब होगी आपे वेट करते करें तो अलेकुम असलमाजा बड़ी बड़ी पसंदेना लॉंग टोर के लिए चाहिए थी बाइक बोला थे बाइक बलाए तो अधर पड़ी चाहिए अधर नजर पड़ी चाहिए अधर दूर सी मुझे पता था यार तु बाइक अधर के सारत है अरे यार मैंने जो बोला यार मैंने नंबर प्लेट पर शेक लिखा ना इसको पता ही है अबना ड्रीम क्या है नहीं कहा यार कल एक बुझा है मैं रजूरी से चलो देखें अभी बजा भई पहले यार रियक्शन तो चेक करना है बाई माशा अल्ला लिखा अधर माशाला लिखवा है मैंने चलो अभी पूरा पीछे से तो देख लो यार अभी बहुत रहा है कि घर वाले तोड़ देंगे क्योंकि भाई गारी मोडिफाइनस ज्यादा की हुई आजा बाई पीछे से देख तो यार पैसे तो पीछे लगे हैं बाई यह कौन सी मुझ अधर कपड़े रखेंगे हैं किदर बैठे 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 उपरी बैठे उपरी आप चलो भाई अभी चलते हैं अपना हम जाते हैं फॉरेस्ट की तरफ थोड़ा सा गूमने चलो भाई चलते हैं अभी अभी अच्छा मुझे यह बात बता गाड़ी का लुक कैसा लगा तुझे नहीं यहां पर ना गाई गास का रही है तो अभी हम घाइस फाइनली गर जा रहे हैं और अभी बस दिल में यह दार है कि गाड़ी थोड़ी सी मॉडिफाइड है तो पता नहीं गरवाले क्या बोलिंग क अच्छा अच्छावड ही हाड़े को 95 यह बहुत ज्छाब लाइगा तो फिर देखें क्या होगा चेले कहा भी घर और अट कि मैं यह रह्म कार गर्मै कालम करें ना यह तर फांटे कर बाट तो अभी मैं हुन जी ए देख दोग मैं अभी मैं हूंची हली पैड में अगा पह ब्देखने को मिलती है तो यहां पर गाड़ी को साइड में नगा के और फिर बात करते हैं यहां से विश डिखका नहीं पड़ेगा लेकिन दूर से बिखाता हूँ यह निबन भी फिर से वही कुछ कर रहे हैं देखो यह कुछ व्यू है यहां पर तो गाइस अभी मैं आपको बढ़ाता हूं कि अमान चुप करोगे मत बांद नहीं करना है यह अब ठंद होगे तो अभी गाइस फाइनली मैं आपको बढ़ाता हूं मेरे हो गया हो गया हो गया करो चुप अब मुझे बात करने तो फाइनली फिर घर हम पहुंच गे थे और गर्वालु का रियक्शन कुछ ऐसा था अमी का रियक्शन बहुत अच्छा था क्योंकि गाड़ी दिखने में बहुत अच्छी है जैसा कि आप ने देखा गी आप अमान एक सेटेंड बाई मुझे बात करने दो और डैड का रियक्शन आपको पता ही यह डैड ने बोला कि गाड़ी तो अच्छी है लेकिन गाड़ी थोड़ी सी मॉडिफाइड है थोड़ी सी नहीं बहुत ज्यादा मॉडिफाइड है और उसने बोला कि यह गाड़ी पे पकता है मैंने बोला कुछ इलीगल नहीं लगा हूँ है बस मॉडिफाइड है तो उस पर थोड़ा सा सुनना पड़ा गरवालों से कि गाड़ी मॉडिफाइड है और अभी छोटे बच्चों से पूछते हैं इनसे पूछते हैं कि कैसी गाड़ी लगी आपको अमान आप मु आपको क्या लगा सबसे अच्छा तो चलिए गया जिसी की साथ करते हैं आज का व्लोग एंड अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को क्या करें सब्सक्राइब कीजिए और मिलते आपसे नेक्स व्लोग में तब तक के लिए अपना खयार रखें अलाहाफिज बाई